नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में हम मैनुफेक्शिर्ण प्रोसेस की क्लासिफिकेशन देखेंगे कि मैनुफेक्शिर्ण प्रोसेस को किन डिफरेंट पार्स में क्लासिफाई किया जा सकता है तो वीडियो में बने रहे और शुरू करते हैं आज का वीडियो पिछली वीडियो में हमने जाना मैनुफेक्टरिंग प्रोसेस के बारे में कि मैनुफेक्टरिंग क्या होती है टेकनोलजिकल एंड इकॉनमिकल एस्पेक्ट से मैनुफेक्टरिंग को डिफाइन किया था हमने देखा था कि manufacturing एक ऐसा प्रोसेस होता है जहाँ पर raw material को convert किया जाता है finish goods में various kinds of resources जैसे कि man, machinery, tools, chemical processing etc इन सभी का इस्तेमाल करके raw materials को बदला जाता है finish goods में अब raw materials और finish goods में क्या फरक होता है चलिए ये देखते है raw materials ऐसे materials होते है जो कि production के लिए जरूरी होते है और जिन से कोई भी product बनाया जाना है ये generally unprocessed होते है जैसे कि wood, mineral, ores, leather, rubber blanks, plastic, इत्यादी वहीं दूसरी तरफ जब raw material के उपर कोई manufacturing process किया जाता है जो end product या useful product हम बनाते है उसे finish product कहा जाता है जैसे कि हमने wood का example लिया था wood एक तरह का raw material है लेकिन जब wood के उपर various kinds of manufacturing process जैसे की cutting, joining और finishing इत्यादी इस तरह के manufacturing process किया जाते है तो wood से एक तरह का end product बनाया जाता है जिसे की finish good भी कहा जाता है जैसे की bed, chair और table इत्यादी तो raw materials को finish good में convert करना ही manufacturing कहलाता है इसके लिए wages kinds of resources जैसे की man, machine, tools, chemical processing के त्यादी इन सभी का इस्तिमाल किया जाता है आज की इस वीडियो में हम देखेंगे की manufacturing process को किन different parts में classify किया जाता है देखे अगर metal से product बनाने की journey की बात करते है तो इसकी शुरुआत होती है पहले step में जहाँ पर metal को extract किया जाता है इसके और से इसके बाद reducing process के माधियम से metal को molten form में बदला जाता है कास्टिंग के माधियम से इस molten metal को bold में डाला जाता है और बड़े casting ingoards बनते हैं जहाँ पर various kinds of manufacturing process किये जाते है तो पहला process है primary shaping process जैसा की नाम से ही सबस्ट है यह ऐसे manufacturing process होते है जहाँ पर हमें जो भी product बनाना होता है वहाँ पर इसे rough shape दी जाती है यहाँ पर finishing बिलकुल भी अच्छी नहीं होती और ना ही dimensional accuracy भी अच्छी होती है बस जो product बनाना है उसकी एक थरा से rough shape दी जाती है अब कई product को तो इन manufacturing process से निकलने के बाद further operation की अवशिकता पड़ती है पर कईों को नहीं depend करता है कि यह जो product हमने बनाया है इसे कहाँ पर use करना है primary shaping process का एक example है casting तो casting एक ऐसा manufacturing process होता है जहाँ पर mortar metal को एक mold के अंदर डाला जाता है mold में एक hollow cavity होत ठमने बनाना होता है उसकी shape की अब इस molten metal को cavity में ही solidify होने दिया जाता है जब solidification हो जाती है उसके बाद cavity या mold को destroy किया जाता है और उसमें से solid object को बाहर निकाला जाता है इस solid object को casting कहा जाता है और यह पूरा process casting process कहलाता है इसी तरह से powder metallurgy plastic technology casting इत्यादी यह सारे primary shipping process के आपने वाली videos में हम detail में discuss करेंगे देखिए अगला process है machining process और इसे secondary process भी कहा जाता है यह generally material removal process होते है जहाँ पर chips की फारो में material remove होता है इस process का इस्तेमाल dimensional accuracy को achieve करने के लिए किया जाता है जब भी dimensional accuracy को achieve करने की बात आती है तो वहां पर marking and measuring instrument का इस्तेमाल किया जाता है ज जहां पर work piece में से excessive material को remove किया जाता है जर्नली यहां पर cylindrical work piece का इस्तेमाल होता है और cylindrical work piece का diameter reduce किया जाता है जब टरनी को late machine के उपर perform किया जाता है तो इस cylindrical work piece को chuck में hold किया जाता है जहां पर यह work piece rotate करता रहता है अब इस rotating work piece के against जब किसी stationary cutter को ले जाया जाता है तो वहा शचीव कर लेते हैं इसी तरह से टरेन्ग ड्रेफिंग शॅविंग बोरिंग द्रौन इसके अगले प्रॉसेस जोम्प यहांबर्ज को कुछ से बहुत से दिखे मेक्टरी फेल्ट और यहांगों ही जोएंग इसकी होते हैं जिनने हम successful हैं या कोई बहुत large length का product बनाना हो तो उसे as a single piece में बनाना मुश्किल होता है तो ऐसी condition में इस किसी product के different components को अलगलग करके बनाया जाता है उन्होंने बाद में join किया जाता है जैसे कि अगर हम car की manufacturing की बात करें तो car by different parts या different components होते हैं अब car को एक single unit में बनाना मुश्किल होगा तो इसलिए इन सभी component को अलगलग करके बनाया जाता है और बाद में इने joining process के मात्यम से assemble किया जाता है joining process का सबसे common example है welding तो welding एक ऐसा manufacturing process होता है जहां पर दो या दो से अधिक metal parts को अपस में join किया जाता है और इस joining के लिए heat या pressure का इस्तेमाल किया जाता है कई applications तो ऐसी है जहां पर heat का इस्तेमाल अके लिए किया जाता है joining के लिए और कई applications ऐसी भी है जहां पर pressure का इस्तेमाल अके लिए होता है लेकिन इसके अलावा कई applications ऐसी भी है जहाँ हीट और प्रेशर दोनों का इस्तेमाली कठे किया जाता है metal parts को join करने के लिए Welding के अलावा sold ring, bracing, riveting, screwing, press fitting और centring के तियादी ये सारे कुछ joining process के examples है अगला process है surface finishing process ये ऐसे manufacturing process होते है जिनका main purpose एक अच्छा surface finish provide करना होता है इन processes के बारे में misconception है कि ये material removal process होते है यहाँ पर material removal होता तो है लेकिन ना के बराबर होता है इनका main purpose high lustre provide करना होता है surface finishing process का एक example है buffing तो buffing भी एक तरह का surface finishing process है जो की after polishing perform किया जाता है यहाँ पर एक cotton wheel का इस्तेमाल किया जाता है जिसे की buffing wheel भी कहा जाता है यह buffing wheel high rpm पर rotate करता है इसके साथ अबressive paste का भी इस्तेमाल किया जाता है इसका इस्तेमाल wood, metal और composite को शाइन करने के लिए किया जाता है बफिंग का ज़्यादा तर इस्तेमाल होता है गाड़ियों को शाइन करने के लिए जहां पर आप्टर पॉलिशिंग बफिंग की जाती है बफिंग के अलावा होनिंग लेपिंग सुफर फिनिशिंग ग्राइंडिंग पॉलिशिंग टंबलिंग सेंडिंग इत्यादी ये सारे सर्फेस फिनिशिंग प्रोसेस के कुछ एक्जामपल्स है अगली तरह के processes हैं metal forming processes यह ऐसे manufacturing process होते हैं जहां पर force, pressure या stress का इस्तेमाल करके raw material को deform किया जाता है और required shape and size को achieve किया जाता है यहां पर material removal नहीं होता बलकि compressive, tensile, shear इस तरह की forces लगा कर material की plastic deformation की जाती है और जिस भी shape का component हमने बनाना होता है उस shape को achieve किया जाता है generally इसमें hot working processes और cold working processes आते है hot working processes ऐसे manufacturing process होते हैं जहां पर metal को above rich crystallization temperature deform किया जाता है वहीं दूसरी तरफ cold working processes ऐसे manufacturing process होते हैं जहां पर metal को below rich crystallization temperature deform किया जाता है metal forming processes का एक example है extrusion तो extrusion एक ऐसा manufacturing process होता है जहां पर base material के उपर force लगाई जाती है अब इस base material या base metal के आगे एक pre-shaped die लगी होती है ये die उसी shape and size की होती है जिस भी shape and size का हमने कोई component बनाना होता है जब भी base metal के उपर force लगाई जाती है तो वो इस die से होती हुई बाहर निकलती है और उसी shape and size का component बन जाता है जिस shape की die होती है extrusion process का इस्तेमाल ऐसे object को बनाने के लिए किया चाता है जिनका cross sectional fixed रहता हो या कोई large length का fixed cross section वाला हमने कोई object बनाना है hot working processes and code working processes के अंडर जितने भी processes आते हैं जैसे की forging, rolling, spinning, extrusion, drawing etc. ये सारे metal forming processes के कुछ examples है अगला type है process effecting change in properties तो ये ऐसे manufacturing process होते है जिन से material की properties में कोई change आता है generally ये heat treatment की वज़ा से होता है अब ये heat treatment क्या होती है तो heat treatment एक ऐसा process होता है जहाँ पर metal को पहला heat किया जाता है उसके बाद उस particular temperature के उपर metal को कुछ समय के लिए hold किया जाता है जिसे की soaking कहा जाता है और रंत में इसे दुबारा थंडा किया जाता है और ये पूरा process heat treatment कहलाता है ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि इसे material की mechanical और physical properties में change आता है साथ में brain structure भी refine होता है heat treatment processes के अंडर annuling, tempering, hardening, normalizing, case hardening, quinching etc आते हैं heat किया जाता है उसके बाद उस particular temperature के उपर कुछ समय के लिए इस metal को hold किया जाता है और रंत में इसकी rapid cooling की जाती है अब ये rapid cooling, quinching in water, oil या फिर salt बात में हो सकती है और जिससे metal की hardness बढ़ जाती है तो आज की इस वीडियो में हमने manufacturing process की classification देखी जहाँ पर हमने 6 different types के processes को discuss किया तो आगे आने वाली वीडियो में हम इन processes को एक एक करके discuss करेंगे manufacturing technology की ये series जारी रहेगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like and share जरूर करें साथ में अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को subscribe भी करें thanks for watching and have a nice day